हेलो एवरीवन वेल्कम यो आल टो चानक के आईएस अकैडमी आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में देखिए इंडिया ने अपना फॉर्स्ट वॉर्टर बॉड़ी सेंसर्स निकाला है इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इस सेंसर्स के अंदर क्या-क्या वाटर बॉड़ी कवर की गई है वाटर बॉड़ी की डेफिनिशन क्या है और क्या-क्या अलग-अलग स्टेट्स के वैरियेबल डेटा आएं तो आईए शुरू करते हैं अपनी वीडियो सबसे पहले दूरी होता है किसी भी संसर्स या रिपोर्ट के लिए यह हम उसके बारे में जाने कि वह कौन से मिनिस्ट्रि्य रिएज करती है तो इंडिया का जो फीर्स्ट सेंसर्स है उसको रिलीस किया है Ministry of Jal Shakti ने इन्होंने basically जितने भी pond, tanks, lake और reservoir हैं इन सब की comprehensive analysis की है और उसके बाद इन्होंने अपनी first water body census को release किया है ये census basically conduct हुई थी 2018-19 में और इसके अंतरगत पूरे 2.4 million water bodies की analysis की गई है अब हम जानेंगे कि आखिर ऐसी क्या जरूरत पड़ी कि हमें water bodies का census करना पड़ा सबसे पहले आप ये जानिए कि जो center थी यानि कि जो हमारी central government सरकार है उसके पास जो जितने भी water bodies के data थे वो एक scheme के तहता देते एक scheme थी triple R अब यहाँ पे आप triple R को राम चरन और junior NTR के triple R से confuse मत करिए triple R का मतलब है repair, renovation and restoration इसके अंतरगत जितनी भी water bodies को repair या renovate किया जाता था उससे जो data मिलता था भारत सरकार उसी database को follow करती थी लेकिन 2016 में जो parliamentary की standing committees है उन्होंने ये recommend किया कि अब हमें जरूरत है कि हम एक separate water bodies का census करें क्यों? इसलिए कि हम scheme के तहट सिर्फ उन्ही data को collect कर पा रहे थे जो particular river या फिर कोई water bodies है जिनका repair हो रहा है या फिर renovation हो रहा है हम जब census conduct करेंगे तो हमारे पास all over India जितनी भी water bodies है उन सभी की data आएंगे और उसके बाद हम जो भी scheme निकालेंगे उनको repair renovate करने के लिए वो ज़ाधा efficiency से conduct हो पाएंगी इस जो recommendation को मानते हुए central government ने commission किया कि आप first census जो अपना है वो conduct करिए 2018-19 में ये पूरी analysis पूरे census को conduct किया गया और इसके साथ एक और important चीज हमें ध्यान में रखनी है कि इस data census के अलावा साथ ही साथ minor irrigation के लिए भी आपको census का करना है तो central government ने basically all over India जितनी भी water bodies है उनकी analysis की और साथ में 6 ऐसे minor irrigation project हैं उनकी भी analysis की अब हम बात करेंगे जो definition दी गई है water bodies की census के अंदर भारत सरकार ने water body को define किया है उन्होंने कहा है कि ऐसी कोई भी natural या man made water bodies जो की industrial, drinking, religious ground या फिर ground water को recharge करने के लिए irrigation purpose के use में इस तरीके की जितनी भी water bodies हैं चाहे वो natural हो चाहे वो man made हो लेकिन उनका जो इस्तिमाल है वो इन सभी कामों के लिए किया जा रहा है उसको water body consider किया जाएगा जैसे कि tank हो गए, reservoir हो गए, ponds हो गए साथी साथ उन्होंने एक और definition दी है उसमें उन्होंने ये कहा है कि ऐसा कोई भी structure form होता है या फिर कोई छोटी water body form होती है किसके तहट, बर्फ के पिघलने के कारण या फिर कोई नदी अपना जो stream है या फिर अपना direction बदल लेती है उसके कारण या फिर कोई rain water या drainage के थुरू जो है एक छोटा सा area develop होता है पानी का उसको भी हम water body की तरह ही treat करेंगे लेकिन क्या इस census में सारी water bodies को cover किया गया है ऐसा बिलकुल भी नहीं है साथ category बनाई गई है जिसको exclude किया गया है from the definition of water bodies और उनके census भी नहीं conduct करवाई गये है इन 7 category में सबसे पहले आता है आपका oceans and lagoons दूसरे number पे है आपका river, stream जितने भी waterfalls है canal है जो के free flowing है जिनकी कोई definite boundary नहीं है या फिर वो पानी को store नहीं कर रहे है उनको भी exclude किया गया है तीसरे number पे आपका swimming pools को exclude कर दिया गया है जो covered water tank है जो उनको family या फिर household consumption के लिए use किया जा रहा है वो भी excluded है साथ ही साथ कोई ऐसा water tank जो कि कोई एक individual factory owner खुद के consumption के लिए use कर रहा है छट्वा है कि कोई भी ऐसी temporary water body जो कि digging या फिर mining के purpose से बनाई गई हो या फिर आप देख लो brick kills या जहां पे इटे बनती है वहाँ पर भी ऐसी छोटी छोटी डिक कर के water body इसको create किया जाता है लेकिन हम इन्हें ऐसा water body नहीं देख सकते है जो हमारा सात्वा है वो है पक्का open water tank created only for cattle to drink water ऐसे कोई भी tanks जो सिर्फ जो आपकी cattle से उनके पानी पीने के लिए भी बनाए गए हो वैसे tanks को भी हम consider नहीं करेंगे ऐसा water body और इन सातों category को exclude कर दिया गया है first water senses से यह हमें ध्यान में रखना है अब हम बात करेंगे कि क्या-क्या data reveal हुआ है देखिए जो यह senses है इसमें जो सबसे पहले और सबसे important point यह है कि इन्होंने पूरी 24,24,540 water bodies हैं उनकी analysis की अब इस 24,24,540 water bodies में से 38,496 water bodies है यानि कि यह हो गया 1.6% जो water bodies है वो encroached है अब देखिए encroached का मतलब यहाँ पे क्या होता है encroached का मतलब होता है अभी आपने देखा होगा कि यमना encroachment का जो Delhi issue है वो काफी जादा highlighted है encroachment से क्या होता है कि कोई river है उसके आसपास की जो जगा है जो जमीन की जगा है वहाँ पे लोग धीरे धीरे बसने लगते है और उससे क्या होता है कि वो और नदी के नजदीक जाके बसने लगते है वहाँ पे और pollution create होता है जिसकी वज़े से जो वो water body है उसका area कम होने लगता है और वो deplete होने लगती है इसी को कहते हैं encroachment तो भारत में total 1.6% water bodies जो है वो encroached है दूसरा point यहाँ पे यह बता रहे हैं कि यह जो 1.6% water bodies हैं इन में से 95% जो encroached water bodies हैं वो ruler area में पाई जा रहे हैं देखे रूलर एरिया में पाई ही जाएंगी है यह logically है क्योंकि जादा तर नदियां तो आपकी रूलर एरिया में जितनी भी water bodies हैं वहीं create होती हैं अर्बन टाउन्स में तो बहुत ही कम water bodies हैं इस कारण से जितनी भी यह 1.6% encroached water bodies हैं उन में से 95% water bodies इस रूलर एरिया को बिलॉंग करती हैं अल्मोस 63% water bodies जो हैं वह less than a quarter of area under encroachment है देखे जो point है इसमें यह बता रहा है कि दो type के encroachment है अब यह quarter है यह quarter एक measurement है कि कितना area encroached किया गया है तो 63% जो water bodies हैं उन में एक quarter से कम area encroachment के अंदर आया है लेकिन जो 12% water bodies हैं उसमें आप 3 quarter से जादा area under encroachment है तो आप समझ सकते हैं कि जो 12% water bodies हैं उनके अंदर encroachment बहुत ही जादा हो चुकी है आप इसे इस तरीके से भी समझ सकते हैं बाकी यहाँ quarter का जिक्र मैं फिर से बता रही हूं measurement के लिए किया गया है कि कितने level का area encroach किया गया है अब हम अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश के अंदर almost 40% यानि यहाँ पे 15,301 water bodies जो हैं under encroachment है दूसरे नमबर पे आपका Tamil Nadu है जिसके अंदर 8,366 water bodies हैं वो under encroachment चल रही है और तीसरे नमबर पे आपका आंदर प्रदेश आता है जहाँ पे 3,920 water bodies under encroachment है तो हमें याद रखना है कि उत्तर प्रदेश नमबर 1 पे है यहाँ पे 40% जो water bodies है वो under encroachment है दूसरे नमबर पे है Tamil Nadu और तीसरे पे है आंदर प्रदेश एक और बहुत ही important point यहाँ पे हमें note करना है वेस्ट बेंगॉल, सिक्किम, अरुरांचल प्रदेश और चंडीगड के अंदर no encroachment पाया गया है यानि कि यहाँ पर जो water bodies present हैं उनके अंदर कोई भी encroachment नहीं हुई है तो यह बहुत ही important हो जाता है अगर हम report की मानें तो West Bengal का जो South 24 यानि South 24 परगना है वो drastic सबसे highest water bodies के लिए rank हुआ है सबसे number one पे यहाँ पर all over India जो है सबसे जादा 3.55 lakh water bodies पाई जाती है अगर हम बात करें उसके बाद है आंदर प्रदेश second number पे यहाँ पे almost 50,537 water bodies है और तीसरे number पे again West Bengal का ही हावडा एरिया है जो कि 36,301 water bodies यहाँ पे पाई जाती है तो दो point यहाँ याद रखने है अगर आपसे question में पूछता है कि encroachment के मामले में number one पे कौन है, कौन सा ही state है तो उतर प्रदेश हो जाएगा लेकिन अगर आपसे पूछता है कि सबसे जादा stable without encroachment water bodies कहाँ है तो वहाँ पे हो जाएगा West Bengal का South 24 परगना अब देखिए हमें यह भी जानना जरूरी है कि यह जो data collect किया गया है वो किस माध्यम से collect किया गया है क्योंकि भारत में अब कई सारी नई technologies भी आ गई है satellite है, geo tagging है, mapping है तो इन सबसे भी data collect होता है लेकिन यह जो census conduct किया गया है यह बिल्कुल traditional method पर conduct किया गया है यह paper based method था इसके अंदर हमने तीन schedule categories divide की सबसे पहले village schedule दूसरा है urban schedule और तीसरा है water body schedule इसको हमने on pen और paper इस category के अंदर जो भी data मिले हमने उसको लिखा दूसरा हमने इस्तमाल किया है smartphone का किसलिए smartphone के जरीए हमने जितनी भी bodies है उनके latitude और longitude का पता लगाया है साथी साथ हमें photos लेने के लिए भी as you know कि smartphone से क्या क्या काम होते है तो वो सारी चीजों की analysis करने के लिए हमने smartphone का भी उसकिया है I hope आपको अच्छे से हर एक चीज समझ में आ गई होगी तो जादा से जादा आप देखें इस वीडियो को एक से दो बार देखें तब ही आपको इस सारी चीज़े याद रहेंगी प्लीज हमारे चानल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और शेर कीजिए जादा से जादा and don't forget to comment. Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.